हालो नमस्कार दोस्तों मैं सूर अजमल राठोड आप सभी का ओनलाइन एज्यूकेशन हब यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं सुरा पर्थम पांच दिवस्य दिपोथ सो त्योहार की हार्दिक सुबकामनाई धन तेरस से लेकर भाया दूस तक चलने वाला ये जो विशेश त्योहार सनातन धरम में मनाया जा रहा है ये त्योहार आपके लिए बहुत सारी सुबकामनाई लेकर आई यही मैं इस यूट्यूब चैनल के माद्यम से दुआ करूँगा आज हम एक और विशेश कलास कक्षा साथ अपिसोट नमबर तीन तीसरा पार्ट हम पढ़ रहे हैं और तीसरे पार्ट में हमारा जो आज का लेसन है वो जल है और जल के बारे में हम पढ़ने वाले हैं कक्षा साथ का जो तीसरा देहाई है वो जल और इस जल से समंदित कुछ परसन आज मैंने इसमें साजा किया है तो आप धेरिया बनाकर इसको सुनते रहिए सबसे पहले भारतिय संस्कृति में जल का बहुत ही महतो है हमारी जो भारतिय संस्कृति है किसी की बात करें हमारा जल का वो बिशेश में तो बताया गया है क्विशन नमबर एक जल चक्र का जल चक्र को चित्र के माद्यम से समझाईए जल चक्र है उसको चित्र के माद्यम से समझेंगे हम तो जल चक्र का जो चित्र है उसकी बात मैं आपको इसके माद्यम से बताता हूं जल चक्र का प को पूरा डाइगराम दिखाया जा रहा है यह जल चक्र का ही डाइगराम है यह हमारा इदर यहां से लेकर यह हमारा ध्रहतल वाला भाग है और इदर यहां से लेकर यह महा सागर है और इस महा सागर देखिए यहां से हमारा ध्रहतल हो गया है यह भूमिगत यहां से जल है और यह जल देरे देरे होकर इधर यह जल का बहाओ वह इस साइड में होता है और यह महासागर में मिल जाता है और महासागर में बास्वेकरण की क्रिया से भाईयो मंडल के कुल जल बास्वेकरण का लगवक अर्थ 80% महासागरों से प्राप्त होता है तो यह जो जल है वह इस संग्नन की किरिया कर बादल बन जाते हैं यह जो बादल बनाया जा रहा है इदर सुरिया का जो परकास आ रहा है संग्नन की पर किरिया से यह बादल में चले जाते हैं उसके बाद में जो संग्नन है यहां पर बादल बनते हैं और इससे पवन के माद्यम से हुआ के माद्यम से ये बादल में प्रवेश करते हैं बादल में प्रवेश करने के बाद में यही बास्विक्रन है वो धीरे धीरे वर्षा का रूप है ले ले लेती है इदर ये जो हिम है वो पिंगलते वी ये जल का रूप ले लेती है इदर ये जिल है आपको जिल दिखाई जा रही है ये सेड में तो इस परकार का जो ये पूरा है वो ये जल चक्र है ये जल इदर से आके वापिस एक जल का रूप ले लेता है फिर मास आगरमे फिर वास विक्रण की परकिरिया से संग्रन और बादल बनना और इसके बाद में हवा के माद्यम से बादल में परवेश और फिर ये बारिश हो जाती है इस तरीके से ये जल चक्र है वो हमेशा ये चलता रहता है उसके बाद देख दूसरा परसन हमारा भारत में सबसे कम वर्सा कि स्थान पर होती है भारत में सबसे कम वर्सा कि स्थान पर होती है तो थर नह पर्थवी पर मौझूद समस्त जल का कितना पानी श्वच्छ या मीठा है दो परतिस्ट दो पॉंट पांच परतिस्ट जो जल है वो इसे पर्थवी पर मीठा पाया जाता है स्थल पर मीठे जल के शरोत कौन कौन सी है जो हमारा स्थल है उस पर जो मीठे पानी के शरोत है वो कौन कौन सी है उसकी बात हम करें तो देखे नदियां हैं जीलें हैं बांध है तालाब कुई एनिकट भूमिगत जल अदी जो है वो यहां पर स्थल पर मिठे जल है कुछ नदियों की बात हम करें जो स्थानों से समंद बताती है उनका मैं एक चितर आपको दिखाता हूँ यह जो आपको चितर दिखाई जा रहा है कि आप जानते हैं राजस्थान के नदिक के तट पर बसे कुछ सहर एम नदियां राजस्थान है उसके नदी का जो तट है किनारा उस पर बसे वे कुछ सहर और कुछ से जो हमारी नदियां है उनकी बात हम कर रहे हैं देखिए इस साइड में सहर है और इस साइड में नदिया है तो कोटा सहर है वो चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है टॉंक सहर है वो बनास नदी के किनारे है और जो उद्यपूर है वो आइड नदी के किनारे बहुत ही पूर्टन्ट है पूछा जाए तो कोटा सहर है वो चं निकट बसे वे कुछ विश्व के कुछ नगर है उसकी बात हम कर रहे हैं कि इस डाइगराव कर थोड़ा समय क्लोज करता हूं छोटा करता हूं थोड़ा सा जिससे हमारा ये शूईदा हो जाए देखिए बात कर रहे हैं हम सबसे इस साइड में आपको दिखाये गया नदी के किनारे स्थित नगर महा सागर्तर प्रस्थित नगर और जील की किनारे पर कुछ न गए, सबसे पहले हम नदियों की बात करें तो नदियों में हम सबसे पहले दिल्ली दिल्ली है वो यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है और ये भारत में स्थित है दिल्ली यमुना नदी के किनारे बारत में स्थित है इलाहवाद गंगा यमुना के संगम पर है और ये भारत में स्थित है लंदन थम्स नदी के किनारे पर बसा हुआ है और ये इंग्लेंड में स्थित है उसके बाद में आपको बताओं रोम है वो टाइवर नदी के किनारे बसा हुआ है और जो इटली का एक सहर है उसके बाद में हम बात करें अगले सहर की तो यहां पर पेरिश पेरिश जो है फ्रांस का एक सहर है जो सीन अदी की किनारे बसा हुआ है जो फ्रांस में स्थित है उसके बाद में इस साइड में महानगर है ये इस महानगरों की बात करें तो मुंबई है वो हिंद माहा सागर है माहा सागर के किनारे बसा हुआ है और यह जो है आपका मुंबई वो भारत में इस्तित है चेनई हिंद माहा सागर के किनारे बसा हुआ है जो भारत में इस्तित है नियू आर्क अंटलाटिक माहा सागर में है चार परमुक माहा सागर उस प्स भागोने सिगर किनारे बसी है उनकी बात हम करें तौ सिबसे पहले हमारी जो जीड़ है ड्ल जील के किनारे बसा हुआ है जो भारत में स्वेदित है पुशकर G-ski⊂ किनारे है जो भारत में स्थित है सिकागो जो मिशीगन जील के किनारे स्थित है जो यूसे में है डूलूत सहर जो स्पीरियर जील जो मिठे पानी की जील हो आपकी यूसे में स्थित है बेफेलो जो फेलो सहर है वो इरी इरी जील जो यूसे में स्थित है हमने विविन सहरों क कि बात किए विविन नगरों की बात किया है जो नदी महाःसागरों में पानी खारा होने का जिर ने के मात्रा अधिक पाई जाने के कार्ण माहसागरों का जल्य वो खारा हो बाता है विश्व की सबसे खारे पाने की जील विश्व की सबसे खारे पाने की जील हम वर्ड की बात कर रहे हैं वर्ड की सबसे खारे की बाने की जील है वोन जील जो तुर्की में रिस्तित हैं बहुत इपोर्टेंट प्रिक्षा की द्रश्टी से विश्व में खारे पाने क जील के उधारन बताएं कौन-कौन सी जग्या खारे-पाने के जिल के उधारने जोर्ड़न एबम इज्राइल के मद्यामरिट सागर राजस्तान की सामबर जील अधि खारे-पाने जील के उधारने हमें मिलते हैं उसके बाद में हम नेक्स्ट क्योश्चन के परसन नम्र 8 कौन कौन से तत्वों से जल में खारापन आ जाता है कौन से तत्वों में जो मासागर का खारापनी है उसमें खारापन का तत्वों आ जाता है उसकी बात हम करें तो हम देखिए बात कर रहे हैं सोडियम कलोराइड कैलिशियम मेगनेशियम यह जो तीन तत्वों होते हैं इन से मासागरों के जल में खारा पना जाता है जल सरंक्षन के कानून कौन कौन से बनाए गए है तो जल सरंक्षन गानून कानून 1978 यो बनाए गया है हैं यहां पर कानून बनाएगे हैं गंगा को साफ करने के लिए कून से अभयान बारस सरकार दोबरह चलाई जा रही है तो देखिए जो आपका प्लान गंगा एक्षिन प्लान नमामी गंगे देश के बरत्मान ततकालिक परधान मंत्री अरेंद्र मोधी द्वारा ये प्लान जो कार्योजने चलाई गई है गंगा एक्षिन प्लान और नमामी गंगे जल दिवस मनाया जाता है वेरी पोर्टेंड क्वेस्टन है 22 मारच को दल जल दिवस के रूप में हम मनाते हैं अधोनिक जल संग्रण वीदियों में कम वर्षा वाले काम किज गए यहां पर कम है वर्षा वाले चेत्रों के लिए दिकोप योगी वीदी कौन सी है रूफ टॉफ जल संग्रण वीदी आपको एक चितर दिखाता हूं और उस चितर में एक स्कूल ने इस वीदी का नुसरन किया है वो देख यह जो आपको डाइग्राम दिखाया जा रहा है यह रूफ जो राजसमंद के प्लात्री गाउं का राजक्य विदाले वां पर रूफ टॉबजल संग्षन वीदी अप स्कूल-टॉबज होने के बाद में आप यह बरा जाता है और जिस असपानिय को काम में लिया जाता है राजसमंद का यह विदाले है और इस विदाले में राजग्चहन जो रूफ टॉफ जल सरंक्षन वीदी बनाईगीessä até वर्षा कम होती है कम वर्षा वाले 새T- Swiss Retort बाड़ो कामें लजाती है आगे बापस औरनेतरम कुंशन कि और अबते हैं कि दे Ведь थे जाव देन और साफ जल को कहा जो बिल्कुल जो फश्व चल्ड़ बlusion उसको क्या कहा जाता है तो सवजनकों वीशा को सोना या हम शोना कहा जाता या तो इस प्रकार से जल पार्थ से जल अध्याय से जल ले संसे तेरा महत्पून क्विशन बने थे उसकी बात हमने कर लिए चित्रों के माद्यम से कुछ जो चित्र में ने दिखाई उनमें सिफ क्विशन बन सकता है तो मैंने सीधा ही वहां से जो जिस किनारे पर बसा हुए है वहां से आप सिधा याद कर लो अब इसकार नएने वीडियो इस यूटूब चैनल के माद्यम से चले जाते हैं कक्षा साथ जो रीट स्पेसल है मारी सेकंड लेवल के लिए कक्षा साथ रीट जो सेकंड लेवल है 6-8 का उसके लिए वेरी पोर्टेंट लेक्षर यहां पर चल रहे हैं अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कुछ महत्पून शब्दावलियां इस अध्याई से समन्दीत है सबसे पहले सभ्यता किसे कहा जाता है सभ्यता तो सभ्यता कहा जाता है लोगों की जो स्थाई लोगों की स्थाई बसावट और उनकी संस्क्रिति को सभ्यता कहा जाता है वास्प इकरन क्या होता है किसी नेश्चित तापमान पर जल का वास्प के रूप में बदल जाना क्या कहलाता है वास्प इकरन कहलाता है उसके बाद में बात करें हम वास्पूत सरजन क्या है बंस तक है लाती है संग्रन क्या होता है वाई यू मृडल में जल वास्प का पुन है जल के भीविन रूप ओश हो गया कोहरा हो गया बादल अधी का बन्ना संग्रन है अब सिस्ट क्या होता है वेर्थ और वेकार पदार्थ को क्या कहा जाता है अब सिस्ट कहा जाता है तो इस समधित हमने सभी क्विशन ले लिए हैं तो आप से मैं एक डिक्वेस्ट दुबारा से कर रहा हूं अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल करना ना भूलें एक बार फिर से जोतिर्ष्ट में दिपूत्सो दिपावली के हार्दिक सुबकामनाई यह दिपावली आपके लिए ठेड़ सारी सुबकामनाई लेकर आए मंगलकारी संदेश लेकर आएं यही मैं आसा करता हूं भूत भूत धन्यवाद जैहिंद जैज